आज का Kitchen tips बहुत ही यूजफुल और अमेजिंग है। वीडियो को पूरा देखिएगा, आपके बहुत ही काम का है। तो चलिए वीडियो को देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने अखरोट लिया है। अखरोट खाना हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है, दिमाग के लिए भी अच्छा होता है, मगर इसे जब तोड़ने की बारी आती है ना तो हम हिम्मत छोड़ देते हैं। तो मैं आपको इसको तोड़ने का दो तरीका बताऊंगी जो एकदम आसान और सिंपल रहेगा। वैसे तो टूटा हुआ अखरोट भी मार्केट में मिल जाता है, मगर जो टेस्ट इसके अंदर रहता है ना वो पहले से टूटा हुआ अखरोट में नहीं रहता है। तो चलिए इसे पहले तोड़ लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने चाकू ले लिया है और साथ में कैंची। तो मैं आपको दोनों चीज़ों से अखरोट को तोड़ना सिखाऊंगी। तो उसके लिए सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि अखरोट को हमें किधर से तोड़ना है। तो ये देखिए, ये आगे का साइड है, थोड़ा सा पॉइंट रहता है तो वो आगे के साइड रहता है और ये पीछे का है। तो हमें पीछे के साइड में इस तरीके से चाकू को डालकर हल्का सा पुश करना है। उसके बाद चाकू को हल्का सा ऊपर के साइड घुमा दें। बस ये देखिए एकदम ढक्कन के जैसे खुल गया। तो बस थोड़ा सा ट्रिक लगाएंगे ना तो अखरोट तोड़ना एकदम आसान और सिंपल हो जाएगा। तो यहाँ पर अखरोट को मैंने तोड़ लिया है। अब इसके अंदर से अखरोट को निकाल लेंगे। तो आप इस ट्रिक से बहुत सारा अखरोट तोड़कर रख सकती हैं, मतलब आपको मार्केट से टूटा हुआ अखरोट नहीं लेके आने की ज़रूरत पड़ेगी। ये फ्रेश वाला अखरोट लेके आएँ और खाएं, ये ज़्यादा टेस्टी लगेगा। अब कैंची से भी हम इसे तोड़ कर दिखाते हैं। तो सेम तरीके से हमें अखरोट को लेना है और अखरोट के पीछे वाले साइड में कैंची के नोक को डालकर हल्का सा पुश करके ऊपर के साइड कैंची को घुमा दें और ये देखिए अखरोट टूट कर तैयार हो गया। तो यकीन मानिए आप पाँच मिनट में बहुत सारा अखरोट तोड़ सकती हैं और इसका टेस्ट भी एकदम क्रंची और फ्रेश लगता है। आप एक बार ट्राई करिएगा, आपको बहुत ही यूजफुल लगेगा ये टिप। चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। अगला टिप मेरा लाइटर को लेकर है। अपने किचन में लाइटर का इस्तेमाल तो हम करते ही हैं, मगर कभी-कभी ऐसा होता है कि लाइटर अचानक से बंद हो जाता है, काम करना बंद कर देता है, तो हमारे किचन का काम भी रुक जाता है। तो उस केस में आप क्या करें, लाइटर को अंदर से क्लीन कर लें। तो उसके लिए हमें लेना है ईयरबड और ईयरबड के सहायता से हम लाइटर को क्लीन करेंगे। तो लाइटर के आगे वाले हिस्से में अंदर की साइड हमें ईयरबड को डालकर इस तरीके से घुमाकर रब कर देना है। जितना भी इसके अंदर की गंदगी रहेगी सब निकल जाएगा और वापस से लाइटर काम करने लगेगा। बस ध्यान रखें कि आप इसमें पानी वगैरह नहीं डालें, बस ईयरबड को इस तरीके से लगाकर इसमें अच्छे से क्लीन कर लें। और आप देख सकती हैं कि इसके अंदर से कितना गंदा निकल रहा है। मैं आपको हाथ पर रख कर दिखाती हूँ, ये देखिए।
तो इस तरीके से अगर आप लाइटर को टाइम टू टाइम क्लीन करती रहेंगी तो लाइटर हमेशा काम करते रहेगा। I hope आपको ये टिप यूजफुल लगा होगा। चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। अगला टिप मेरा पर्स को लेकर है। इस तरीके का लेदर वाला जो पर्स होता है ना, इसे साफ़ करने के लिए हम इसे पानी से तो धो नहीं सकते हैं और जब ये पुराना हो जाता है तो इसका शाइनिंग भी ख़त्म हो जाता है। तो वापस से इसको नया बनाने के लिए हमें लेना है कंडीशनर। अब कंडीशनर को हम पर्स के ऊपर थोड़ा सा डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने कंडीशनर को निकाल लिया है। अब हाथ की सहायता से हम कंडीशनर को पर्स के ऊपर अच्छे से लगा देंगे। पर्स के दोनों साइड में हमें कंडीशनर को लगा देना है। एकदम अच्छे से लगा दीजिएगा। यकीन मानिए जो कंडीशनर है ना, इससे पर्स आपका एकदम नए जैसे हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने कंडीशनर को लगा दिया है। अब इसे ऐसे ही नहीं छोड़े, नहीं तो धूल मिट्टी इसके ऊपर आएगा। आप कॉटन का कपड़ा ले लें और कपड़े से एकदम अच्छे से इसके ऊपर रब करें, बहुत अच्छे से करें, ताकि जो एक्स्ट्रा कंडीशनर है वो निकल भी जाए और आपका पर्स एकदम क्लीन हो जाए। जितना अच्छे से आप इसके ऊपर रब करेंगे कपड़े से ना, उतना ही अच्छा शाइनिंग इसके ऊपर आएगा। अगर आपको ये टिप अच्छा लगा हो, यूजफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने फैमिली और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि सबको पता चले। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसे ही यूजफुल टिप मेरे चैनल पर आपको देखने को मिलते रहेंगे। तो ये हमने अच्छे से पोंछ लिया है, आप देख सकती हैं। अब देखिए पर्स का रंग, ये देखिए एकदम नए जैसे चमक रहा है ना, और एक्स्ट्रा कंडीशनर भी इसके ऊपर नहीं लगा है कि धूल मिट्टी वापस से इसके ऊपर चिपके। तो I hope ये टिप आपको अच्छा लगा होगा। चलिए नेक्स्ट टिप देखते हैं। अगला टिप मेरा आलू को लेकर है। अगर पुराना आलू रखते हैं तो क्या होता है कि इसमें से अंकुर आने लगता है, मतलब एक वीक के बाद इसके ऊपर अंकुर आ ही जाते हैं। तो अंकुर नहीं आए उसके लिए मैं आपको बहुत ही बढ़िया और नया तरीका बताती हूँ। तो बस आपको कुछ नहीं करना है, जिस बास्केट में आप आलू रखें उसी में आप एक एप्पल रख दें। यहाँ पर मेरे पास थोड़ा ही आलू है, अगर आपके पास एक किलो आलू है तो आप उसमें दो एप्पल रख दें। एप्पल को आप निकाल कर काट कर खा भी सकती हैं, वापस से दूसरा एप्पल इसके अंदर रख दें, इससे आलू में अंकुर नहीं आएगा। चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। अगला टिप मेरा बुक को लेकर है। अक्सर ऐसा सबके साथ होता है कि जब भी हम बुक को पढ़ते हैं और पढ़कर बंद करके रख देते हैं तो उसके बाद क्या होता है कि दूसरे दिन वापस से हम बुक को जब पढ़ने के लिए लेते हैं तो वो वाला पेज जल्दी से मिलता ही नहीं है और पेज के ढूँढने के लिए हमारा बहुत सारा टाइम चला जाता है। तो ऐसा नहीं हो, उसके लिए आपको मैं बहुत ही बढ़िया तरीका बताती हूँ। एकदम सिंपल तरीका है। जहाँ पर आप बुक को पढ़कर रखने जा रही हैं, आप क्या करें, उसी पेज पर एक पिन लगा दें। हमें टिकटॉक पिन लेना है, यानी जो आप अपने बाल में लगाती हैं ना, वही वाला टिकटॉक पिन ले लें और इस तरीके से लगा कर रख दें। बस अब जब भी आप बुक को उठाएंगी एक दिन बाद या फिर एक महीने बाद, उसके बाद भी आपको वही पेज मिलेगा खुलकर। तो है ना कमाल का ट्रिक। चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। अगला टिप मेरा इस पॉलीथीन को लेकर है। ये आटे का पैकेट है। जब भी हम आटे या फिर कोई और पैकेट लेके आते हैं तो हम आटा को तो यूज़ कर लेते हैं, यानी उसके अंदर का सामान यूज़ कर लेते हैं, मगर इसे हम फेंक देते हैं। तो इसे ऐसे नहीं फेंकें, इसको यूज़ करके फेंकें। यानी मैं इसको डस्टबिन में लगा देती हूँ इस तरीके से। डस्टबिन में लगाने के बाद मैं इसके अंदर कचरा डालती हूँ, उसके बाद मैं इसे बाहर निकाल देती हूँ। तो इससे हमारा डस्टबिन भी नहीं गंदा होता है और ये जो पैकेट है ये यूज में भी आ जाता है। तो I hope आपको ये टिप यूजफुल लगा होगा। आप भी ट्राई करके देखिएगा, ऐसे नहीं फेंकिएगा, जब फेंकना ही है तो यूज करके फेंकें। अगला टिप मेरा बेसन को लेकर है। बेसन हो या फिर आटा हो, कोई भी चीज़ का अगर आप बैटर बनाने जा रही हैं तो क्या करें कि इस तरीके से स्पून से बेसन को नहीं निकालें। नॉर्मली हम स्पून से ही निकालते हैं, उसके बाद विस्कर से हम इसे मिक्स करते हैं। तो आप अपने विस्कर को ले लें और विस्कर से ही हम बेसन को निकालेंगे। तो बेसन में हमें विस्कर को इस तरीके से सीधा डालना है और हल्का सा घुमा लेना है। उसके बाद आप बेसन को बोल में निकाल लें, यानी आपको स्पून को गंदा करने की ज़रूरत नहीं है, एक ही चीज़ से दोनों काम हो जाएगा। तो है ना कमाल का आइडिया। तो आप भी इस टिप को एक बार फॉलो करके ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पर हमने बेसन को निकाल लिया है। अब मैं चलती हूँ इसके पकौड़े बनाने। जिसको जिसको पकौड़ा खाना है आ जाइए मेरे घर पर। वीडियो अच्छा लगा होगा, टिप्स यूजफुल लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर पहली बार आई हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मेरे चैनल पर ऐसे ही Useful Tips आपको रोज़ देखने को मिलेंगे।